56 दुकान पर NRI के साथ ही CM वा राजनेताउं ने 56 दुकान की व्यंजनों इसमें मुखे रूप से पाव भाजी, पानी पुरी, दही पुरी, आलू पेटी, जानी, होट डॉग, रबडी, गजक सहित मिठाईयों का आनन्द उठाया यहाँ पर अतिति देवो भव का नजारा भी देखने को मिला यहाँ पर CM की पतनी साधना सिंग ने अपने साथ वेठे NRI को अपने हाथों से इन व्यंजनों को खिलाया वही NRI ने भी उन्हें अपने हाथों से ये व्यंजन टेश्ट कराया होट डॉग, आलो पेटी, पानी पूरी, दही पूरी, पावभाजी जैसे लजीज वेठेजनों का लुफ्त NRI के साथ साथ सीम सिवराज सिंग चोहान और उनकी पतनी साधना सिंग ने उठाया साधना सिंग ने अपने हाथों से NRI को लजीज वेठेजन खिलाया इन दौर आकर बहुत अच्छा लगा, उन्हें विश्वास नहीं हो रहा है कि मुखी मंत्री उन्हें परसनली मिले और उनका स्वागत किया यह बहुत ही रेयर और इंपोर्टेंट इवेंट है मियामार से आये रविशंकर ने कहा कि इन दौर के बारे में सुनकर वे यहां आना चाहते थे यहां कहीं जगे देखी है, यहां सभी मदद करने में भी अच्छे है USAI सौरब ने कहा कि उन्होंने यहां काफी पी, पटेटो ट्विश्टर भी ट्राइ किया यहां पर दुकानदारों का भी विवहार अच्छा लगा मंदीर में भी उन्हें वी आईपी दर्शन करने को मिला हर जगे सफाई देखने को मिली, इंदौर जैसे क्लीन सिटी उन्होंने कहीं नहीं देखी इंदौर ने जिस उत्साह के साथ प्रवासी भारती का स्वागत किया है ऐसा लग रहा है, पूरे इंदौर में दिपावली मनाई जा रही है लाइटिंग, रंगोरिया, स्वागत द्वार, होडिंग, स्वागत द्वार तो छोड़े दिल के द्वार और घर के द्वार भी खोल दिये प्रवासी भारतीयों मेरे साथ बैठे हैं, वें कहा रहे हैं कि ऐसा हमने पहले कहीं नहीं देखा यह अदभुत इंदौर, अतुले इंदौर है वन्टू वन में पताचला कि यहां कई सेक्टरों में लोग इन्वेश्टमेंट करना चाहते हैं मत्यप्रदेश के रिए आसा और उम्मीदों के द्वार भी खुल जाएंगे विकास की द्रिश्टी से अपना मत्यप्रदेश, अपना इंदौर, अनंत आकास में उची उडान भरेगा देशभक्ती के गीतों के सासु सजित मंचपर सियम ने अपने चिर परचित अंदाज में नदिया चले चले रे धारा और महमान जो हमारा होता है वो जान से प्यारा होता है गीत सुनाएं